मैं Sharda from Saraswati Bal Niketan senior secondary school के YouTube channel पे आपका स्वागत करती हूँ। आज हम हिंदी में एट्थ क्लास का second sorry sector second chapter पढ़ेंगे, ठीक है? चैप्टर का नाम है लाख की चूड़ियाँ, ठीक है? क्या नाम है? लाख की चूड़ियाँ। तो इसमें अब पढ़ते हैं, सारे गांव के बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था, क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहां से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियां होती थी। किसकी गोलियां होती थी? लाख की की छोटी छोटी गोलियां बनाई हुई होती थी और वो उसके पास में होती थी, ठीक है। रंग बिरंगी गोलियां जो किसी भी बच्चे का मन मोह ले। वैसे तो मेरे मामा के गांव का होने के कारण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था, परंतु मैं उसे बदलू मामा ना कहकर बदलू काका कहा करता था। जैसे कि गांव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। बदलू का मकान कुछ ऊंचे पर बना हुआ था। मकान के सामने बड़ा सा शहर था जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष लगा था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना सारा काम किया करता था, ठीक है। बगल में बैठ भट्टी दहकती रहती जिसमें वह लाख पिघला करता। सामने एक लकड़ी की चौपट पड़ी रहती। चौपट चौखट का अर्थ होता है चारपाई, ठीक है, जिस पर लाख के मुल, मुलायम होने पर क्या है, मुलायम होने पर वह उसे सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता। पास में चार छह विभिन्न प्रकार की बेलन नुमा मुगेरिया रखी होती थी और उसे और आगे से कुछ पतली और पीछे से मोटी होती थी। मतलब उसके चूड़ी का साइज लेने के लिए उसके पास में क्या होती थी, एक बेलनाकार नमूना लकड़ी होती थी जो कि आगे से पतली होती थी और पीछे से मोटी होती थी। लाख की चूड़ी का आकार देखकर वह उन्हें मुगेरिये पर चढ़ा दे चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता और तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियां बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता, ठीक है। बदलू यह कार्य सदा ही एक है एक क्या है, मचिये पर बैठकर किया करता था। मंचिये का अर्थ होता है माचा या चारपाई, जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में ही उसका हुक्का रखा होता था कि हुक्का पीने के लिए होता, जो कि उसके चार चारपाई के पास में ही रखा होता था, जिससे वह बीच बीच में पीता रहता। गांव में मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। वह मुझे लल्ला कहा करता था। बदलू से क्या कहा करता था? लल्ला कहा करता था। और पहुंच मेरे पहुंचते ही मेरे लिए तुरंत एक मचिया बना देता।
ठीक है, मैं घंटों बैठ बैठे बैठे उसे एक प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता। लगभग रोज ही वह चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता। पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता, मानो वह बेलन ना होकर किसी नववधू की कलाई हो। ठीक है, बदलू मनिहार था। चूड़ियाँ बनाना उसका प्रतक पेशा था। प्रतक मतलब उसके पूर्वज पूर्वज होते हैं वो भी बनाते थे। ठीक है, और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ ही खपत खपत भी बहुत थी। ठीक है, उस गाँव में तो सभी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती थी। आसपास के गाँव के लोग भी उससे चूड़ियाँ ले जाते थे, परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसे से बेचता ना था। उसका अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उससे चूड़ियाँ ले जाते। ठीक है, बदलू वास्तव में बहुत सीधा था। मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा। हाँ, शादी विवाह के अवसरों पर वह अवश्य जिद पकड़ जाता था। जीवन भर चाहे कोई उससे मुफ्त चूड़ियाँ ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल लेता था। वैसे तो चाहे उससे मुफ्त में चूड़ियाँ ले जाता था, लेकिन जब शादी विवाह होता था तो उसमें वो सारी कसर निकाल लेता था कि वहाँ पे वो चूड़ियाँ बेचने जाता तब अड़ जाता था। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। मुझे याद है मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर जरा सी किसी बात पर बिगड़ गया था और फिर उसको मनाने में लोहे लग गए थे। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता है कि उसके लिए उसकी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेर अना, अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपए जो मिलते वो सो अलग मिलते। ठीक है, यदि संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो वह कांच की चूड़ियों से। ठीक है, यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियाँ दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कूट उठता, मतलब वह उसे गुस्सा आता रहता और कभी कभी तो चार चार दो चार बातें ही सुना देता। मुझसे तो वह घंटों बातें करता, कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर के बारे में और कभी यूँ ही शहर के जीवन के बारे में। मैं उसे कहता कि शहर में सब कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं, तो वह उत्तर देता, शहर की बात और है लल्ला, वहाँ तो सभी लोग सभी सभी कुछ होता है। वहाँ तो औरतें अपने मर्द का हाथ पकड़कर सड़कों पर घूमती और फिर उनकी कलाइयाँ नाजुक होती ना लाख।
ना लाख की चूड़ियाँ पहने पहने तो मोच ना आ जाए। मतलब कि वहाँ वो क्या कहता है कि शहर की औरतें होती है वो तो हाथ लड़कों का हाथ भी पकड़ के चल सकती है, सड़कों पर घूमती है, ठीक है। और वो ये सोचती है कि कहीं हम लाख की चूड़ियाँ पहनेंगे तो उनकी कलाई में क्या आ जाएगी, मोच आ जाएगी, इसीलिए वो क्या पहनती है, कांच की चूड़ियाँ पहनती है। कौन कहता है ये बात? बदलू कहता है। कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खा, खातिर भी करता। जिन दिनों उनकी गाय के दूध होता वहाँ सदा मेरे लिए मलाई बचाकर रखता और आम की फसल में फसल में तो मैं रोज ही उसके यहाँ दो चार आम खा आता। परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त जिस कारण वह मुझे अच्छा लगता वह यह कि लगभग रोज ही वह मेरे लिए एक दो गोलियाँ बना देता। मुझे बहुधा हर गर्मी की छुट्टियों में अपने मामा के यहाँ चले चला जाता। वो क्या था, वो अपनी मामा के यहाँ चला आता था और एक हाथ एक आध महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता। परंतु दो तीन बार मैं अपने मामा के यहाँ गया गया आऊँगा। तभी मेरे पिता की एक दूर शहर में बदली हो गई और एक लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के गाँव ना जा सका। तब तक लगभग आठ दस वर्षों के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियाँ में मेरी रुचि नहीं रही। अतः गाँव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान न आया। इस बीच मैंने देखा कि गाँव के लगभग स्त्रियाँ कांच की चूड़ियाँ पहनने पहने हैं। विरले ही हाथों में मैंने लाख की चूड़ियाँ देखी। तब एक दिन सहज सहसा मुझे बदलू का ध्यान आ गया हो गया। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आँगन में फिसलकर गिर पड़ी और उसके हाथ में कांच की चूड़ी टूटकर उसकी कलाई में घुस गई और उसने खून उससे खून बहने लगा। मेरे मामा उस घर पर ना थे। क्या थे उसके मामा उस उस टाइम में घर पर नहीं थे। मुझे भी उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया और मैंने सोचा कि उससे मिल आऊँ। तब शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वहीं चबूतरे पर नीम के नीचे एक खाट पर लेटा था। नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा। नमस्ते भैया, उसने मेरी नमस्ते का उत्तर दिया और ठहकर खाट पर बैठ गया। परंतु उस उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी ओर निहारता रहा। मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से गोलियाँ बनाकर ले जाता था, मैंने अपना परिचय दिया। बदलू फिर भी चुप रहा, मानो वह अपने स्मृति पटल पर अतीत के चित्र उतार रहा और वह एकदम बोल पड़ा, आओ आओ लल्ला बैठो, तुम बहुत दिन बाद गाँव आए हो। हाँ, इधर आना ही नहीं हो सका काका, मैंने चारपाई पर बैठते हुए उत्तर दिया।
कुछ देर फिर शांति रही। मैंने इधर उधर दृष्टि दौड़ाई। ना तो मुझे उसकी मचिया ही नजर आई, ना ही भट्टी। आजकल काम नहीं करते काका? मैंने पूछा। नहीं लल्ला, काम तो कई साल से बंद है। मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ कोई पूछ पूछे तब तो। गांव-गांव में कांच का प्रचार हो गया है। वह कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, मशीन युग है ना यह लल्ला। आजकल सब काम मशीन से होता है। खेत भी मशीन से जो जोते जाते हैं और फिर तो सुंदरता कांच की चूड़ियाँ में होती है। लाख में कहाँ संभव है। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है। मैंने कहा। नाजुक तो फिर होता ही है लल्ला। कहते कहते उसे खांसी आ गई और वह देर तक खांसता रहा। मुझे लगा उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था। उसके हाथों पर और माथे पर नस नसें उभर आई थी। जाने कैसे उसे मेरी शंका भांप ली और बोला, दमा नहीं, मुझे फसली खांसी है। यही महीने दो महीने से आ रही है। दस पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी। मैं चुप रहा। मुझे लगा उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छिपी है। मैं देर तक सोचता रहा कि इस मशीन युग में कितने हाथ काट दिए हैं। कुछ देर फिर शांति रही और मुझे अच्छी नहीं लगी। आम की फसल अब कैसी है काका? कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा। अच्छी है लल्ला, बहुत। उसने लहकर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी, अरी रज्जो, लल्ला के लिए आम तो ले आ। फिर मेरी ओर मुखातिब होकर बोला, माफ करना लल्ला, तुम्हें आम खिलाना भूल गया था। नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए। वाह वाह, बिना आम खाए कैसे जाने दूंगा तुमको। मैं चुप हो गया। मुझे वे दिन याद आए जब मैं मेरे लिए मलाई बचाकर मेरे लिए मलाई बचाकर रखता था। कौन रखता था? बदलू। गाय तो अच्छी है ना काका? मैंने पूछा। गाय कहाँ है लल्ला, दो साल हुए बेच दी, कहाँ से खिलाता। इतने से रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया से ढेर से आम ले आई। यहाँ यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खा पाऊंगा। मैंने कहा। वाह वाह, वह हंस पड़ा। शहरी ठहरे ना, मैं तुम्हारी उम्र का था तो इसके चौगुने आम एक बखत में खा जाता था। आप लोगों की बात और है, मैंने उत्तर दिया। अच्छा बेटी, लल्ला को चार पांच आम छांट कर दो, सिंदूरी वाले वाले देना। देखो लल्ला कैसे हैं, इसी साल यह पेड़ तैयार हुआ है। रज्जो ने चार पांच आम अंजुली में लेकर मेरी ओर बढ़ा दिए। आम लेने।
ने चार पाँच आम अंजलि से लेकर मेरी ओर बढ़ा दिए। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह एक क्षण के लिए उसके हाथों पर ठिठक गई। गोरी गोरी कलाइयों पर लाख की चूड़ियाँ बहुत ही फंप रही थी। बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोल पड़ा, यही आखिरी जोड़ा बनाया था जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर। दस आने पैसे मुझको दे रहे थे। मैंने जोड़ा नहीं दिया, कहा शहर से ले आओ। मैंने आम के लिए और खाकर थोड़ी देर पश्चात चला आया। मुझे प्रशंसा हुई कि बदलू ने हार हारकर भी हार नहीं मानी। उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा था कि आसानी से टूट जाए। हमने पूरा चैप्टर पढ़ लिया है। चैप्टर का नाम था लाख की चूड़ियाँ। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। Thank you so much.